तो एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर टू ये हम लोग अभी डिस्कस करने जा रहे हैं। बहुत ही प्यारा सा सवाल है, ठीक है? इससे प्यारा सवाल तुम लोगों को और कहीं नहीं मिलेगा। एकदम छोटा सा प्यारा सा नन्ना मुन्ना सा सवाल है। खैर आगे बढ़ते हैं। तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये जो इफ़ वाला पार्ट होता है ना, ये इफ़ वाला पार्ट, इफ़ के बाद से जो चीज़ें लिखी हुई होती है ये चीज़ें आती है गिवन में, ठीक है। और देन के बाद से जो पार्ट होता है वो वाला पार्ट आता है आप लोगों के टू प्रूफ में। तो अगर मैं इस चीज़ में बहुत ही ज़्यादा फर्म बिलीव करती हूँ तो इसके अकॉर्डिंग अगर मैं चलूँ तो मेरे पास गिवन इंफॉर्मेशन क्या है। गिवन इंफॉर्मेशन मेरे पास ये है, if the diagonals of a parallelogram are equal. क्या बोल रहा है? If the diagonals of a parallelogram are equal, यानी मेरे पास एक फिगर है, ठीक है, मेरे पास एक फिगर है, लेट से ये मेरा एक फिगर है, इसको मैंने नाम देकर रखा है ए से लेकर बी, बी से लेकर सी, सी से लेकर डी, ठीक है। इसकी ऑब्वियस से मैंने डायगोनल्स बनाई, डी से लेकर बी बनाया, ए से लेकर सी मैंने इसकी डायगोनल्स बनाई जो कि इंटरसेक्ट कर रही है लेट से ओ पॉइंट पर, ठीक है। अब क्वेश्चन वाला देखो क्या बोल रहा है, इफ डायगोनल्स, ठीक है, if diagonals of a parallelogram are equal, अगर पैरेललोग्राम की डायगोनल्स इक्वल है तो, यानी कि फिगर वाला मुझसे ये कहना चाह रहा है कि quadrilateral A B C D is a parallelogram. ये particular quadrilateral A B C D basically मेरा क्या है, एक पैरेललोग्राम है। और क्वेश्चन वाला ये कहना चाह रहा है कि A C and B D, ये जो इसके डायगोनल्स है, ये डायगोनल्स बेसिकली क्या है, इक्वल है। ऐसा क्वेश्चन वाला कहना चाह रहा है, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन वाला कहना चाह रहा है कि जो डायगोनल ए सी है, ठीक है, वो डायगोनल ए सी और जो दूसरा वाला डायगोनल है बी डी, ये दोनों आपस में इक्वल है, ऐसा क्वेश्चन वाला कहना चाह रहा है, बराबर। तो गिवन से मुझे कम से कम ये पता चल गया कि मेरे पास जो फिगर दिया है वो फिगर मेरा एक पैरेललोग्राम है। तो अगर वो फिगर एक पैरेललोग्राम है तो वो पैरेललोग्राम की सारी प्रॉपर्टीज को फॉलो करेगा, ध्यान रखना, ठीक है। अगर वो फिगर एक पैरेललोग्राम है तो वो पैरेललोग्राम की सारी प्रॉपर्टीज को बाकायदा क्या करेगा, फॉलो करेगा। जो भी पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज होती है सबको, मतलब सबको। क्या है, अब आपको इसमें टू प्रूव क्या करना है, इसमें आपको टू प्रूव ये करना है कि show that it is a rectangle, कि ये प्रूव करो कि जिस डब्बे को, जिस फिगर को आप पैरेललोग्राम कह रहे हो, वो डब्बा, वो फिगर आप लोगों का क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी वो बेसिकली क्या है, एक रेक्टेंगल है, ये आपको प्रूफ करना है। ठीक है, मतलब गिवन फिगर एक पैरेललोग्राम है जिसकी डायगोनल्स बाइसेक्ट हो रही है, बट आपको ये प्रूव करना है कि वो पर्टिकुलर डब्बा, वो पर्टिकुलर फिगर एक रेक्टेंगल भी होगा। ठीक है, ओके, ठीक है मैडम, क्लियर है। चलो अच्छी बात है, करते हैं भाई प्रूफ। तो अब कैसे करेंगे इसको प्रूफ, क्या लगता है, क्या सवाल करें, कैसे करें? हमने बहुत सोचा, हमने बहुत दिमाग लगाया है ना, कि ऐसे कर सकते हैं क्या, वैसे कर सकते हैं क्या। तो देखो, सबसे पहली चीज़ आपको ऑब्वियस है कि इस क्वेश्चन को अगर सॉल्व करना है तो अगर आपको इसको एक रेक्टेंगल दिखाना है तो किसी भी चीज़ को अगर रेक्टेंगल शो करना होता है तो ज़रूरी क्या होता है, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या होती है कि आप उसके वन ऑफ द एंगल को 90 डिग्री का दिखा दो। आप उसके वन ऑफ द एंगल को 90 डिग्री का दिखा दो, क्योंकि अगर one of the angle 90 degree का है तो ऑब्वियस है कि बाकी के एंगल्स भी फिर 90 के ही होंगे, और इस तरीके से वो फिगर एक रेक्टेंगल प्रूव हो जाएगा। तो ये जो मेरे पास डब्बा है ए बी सी डी, इसके पास टोटल चार एंगल्स है, angle A, angle B, angle C, angle D. इनमें से किसी एक एंगल को आप क्या दिखा दो, 90 डिग्री का दिखा दो। बट मैडम कोई खाने पीने की चीज़ थोड़ी ना है कि उठा के लेके आ गए और दिखा दिया, करे कैसे? तो इसमें ना, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मुझको दो ट्रायंगल्स चूज करने पड़ेंगे जिनमें मैं कॉन्ग्रुएंसी लगा सकूं। तो देखो, हमने जो ट्रायंगल चूज किए पर्टिकुलरली फॉर दिस क्वेश्चन, अब तुम बोलोगे मैडम आप क्या यार, कभी आप आजू बाजू के ट्रायंगल चूज करती हो, कभी आप आमने सामने के ट्रायंगल चूज करती हो, आपका कोई लॉजिक वॉजिक है कि नहीं है, आप कभी भी कहीं के कोई से भी ट्रायंगल चूज कर लेती हो। तो देखो, आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, गिवन के अकॉर्डिंग सोचना पड़ता है कि क्वेश्चन में किस चीज को अपना ट्रायंगल चूज करने से आंसर आ जाएगा। तो जैसे कि आपने फिलहाल एक इस ट्रायंगल को चूज किया, देखो ध्यान से देखो, ये ग्रीन कलर की मैं शेडिंग कर रही हूँ, इस ट्रायंगल की मैं बात कर रही हूँ। आपने इस ग्रीन कलर के ट्रायंगल को आपने क्या किया है, चूज किया है, बराबर। और आपने दूसरा एक काम करते हैं, थोड़ा सा इसको रेड कलर, ये आपने एक रेड कलर के ट्रायंगल को चूज किया, दिख रहा है आपने किसको चूज किया, इस रेड कलर के ट्रायंगल को। मतलब आप ट्रायंगल को इस तरीके से चूज कर रहे हो कि जो बीसी है वो दोनों में आ रहा है।
ठीक है, यानी कि अगर मैं बात करूँ, ठीक है, ये हो गया आपका ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट, और उसके बाद ये हो गया आप लोगों का बी पॉइंट से लेकर लेट से सी पॉइंट, और ये हो गया सी पॉइंट से लेकर लेट से डी पॉइंट, है ना, आपने ऐसा लिया। उसके बाद आपका एक ट्रायंगल बन गया ए बी सी, ये हो गया आपका एक ट्रायंगल, और दूसरा ट्रायंगल आप लोगों का बन गया बी डी सी, ये हो गया आपका दूसरा ट्रायंगल। तो आप ऐसे दो ट्रायंगल बेसिकली क्या कर रहे हो, चूज कर रहे हो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। एक ए बी सी ट्रायंगल आप ले रहे हो और दूसरा ट्रायंगल आप क्या ले रहे हो, नीचे वाला बी डी सी ले रहे हो। डन, क्या ये बात क्लियर है? ठीक है मैडम, क्लियर है ये वाली बात। अब इस दोनों ट्रायंगल को मुझको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है, दोनों ट्रायंगल को मुझको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। तो देखो क्वेश्चन में बोला गया है कि वो जो डब्बा है, ठीक है, that is that डब्बा क्वाड्रिलेटरल, that डब्बा, that quadrilateral A B C D is a rectangle. ऐसा क्वेश्चन वाला कह रहा है कि वो जो डब्बा है वो डब्बा बेसिकली क्या है, एक सॉरी बेसिकली वो डब्बा क्या है, एक पैरेललोग्राम है। और अगर वो डब्बा एक पैरेललोग्राम है तो पैरेललोग्राम की जितनी भी प्रॉपर्टीज आपने अभी तक पढ़ी है, डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर, वो उसको फॉलो करेगा। हाँ, opposite angles are equal, adjacent angles are equal, ठीक है, जितनी भी प्रॉपर्टीज आपने टिल now parallelogram की पढ़ी है सारी की सारी प्रॉपर्टीज को वो फॉलो करेगा। तो अगर quadrilateral A B C D is a parallelogram तो मैं ये लिख सकती हूँ कि सेग ए बी, ठीक है, कॉन्ग्रुएंट है किसके, सेग डी सी के। कैसे? अगर आप ध्यान से देखो तो ये रहा आपका ए बी और ये रहा आपका डी सी, और अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्या है, आपको अपोजिट साइड्स दिख रही है। किसकी अपोजिट साइड्स दिख रही है आपको, उस पर्टिकुलर पैरेललोग्राम की। और हम जैसे कि जानते हैं कि अपोजिट साइड्स क्या होती है, कॉन्ग्रुएंट होती है। डन। तो अगर मुझको इस ट्रायंगल ए बी सी को और इस ट्रायंगल बी डी सी को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है तो देखो ए बी और ये डी सी, ये तो आपके पास वैसे ही कॉन्ग्रुएंट आ गया। क्यों कॉन्ग्रुएंट आ गया? क्योंकि अभी अभी आपने लिखा कि अपोजिट साइड्स क्या होती है, कॉन्ग्रुएंट होती है। तो यहाँ पे मैं रीजन दे सकती हूँ फ्रॉम वन वाला। अगर आप ध्यान से देखो तो ट्रायंगल एबीसी में भी बीसी आता है और ट्रायंगल बीडीसी में भी बीसी आता है, यानी कि आप ये लिख सकते हो कि आपका जो सेग बीसी है वो कॉन्ग्रुएंट है किसके, सेग बीसी के, और इसका रीजन आप दे सकते हो, बोलो क्या, कॉमन साइड।
क्योंकि दोनों में वो कॉमन है। क्या इसके अलावा भी आपको कुछ इस क्वेश्चन में, इस डेटा में कुछ दिया है क्या? तो एक सबसे बड़ा गिवन तो यार आपको यहाँ दिया हुआ है कि डायगोनल ए सी और डायगोनल बी डी आपस में कॉन्ग्रुएंट है, यानी कि ये जो लंबा सा आपको ए सी दिख रहा है, ये जो लंबा सा आपको ए सी दिख रहा है और जो आपको ये लंबा सा बी डी दिख रहा है, ये दोनों के दोनों आपस में इक्वल है। यानी कि seg A C congruent to आप क्या लिख सकते हो, सेग बी डी, और इसका रीज़न दे सकते हो, बोलो क्या, ये क्योंकि दोनों कॉन्ग्रुएंट है ना, ये हमको पहले से दिया है, इसका रीज़न आप दे सकते हो क्या, बताइए गिवन। तो इस तरीके से जो मेरा ट्रायंगल ए बी सी है वो कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गया ट्रायंगल बी डी सी के, और इसका रीज़न है ट्रिपल एस टेस्ट। इसका रीज़न क्या है, ट्रिपल एस टेस्ट, खत्म। ठीक है, इसका रीज़न क्या है, ट्रिपल एस टेस्ट, हो गया सवाल। लेकिन मैम हमारा एम तो दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने का था ही। देखो कभी भी कैसा है, अगर आप ट्रायंगल चैप्टर पढ़ रहे हो तो उसमें आपको कोई एक आधी सवाल मिल सकता है कि प्रूव करो कि ये वाला ट्रायंगल और वो वाला ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है। बट सर्कल अगर आप पढ़ रहे हो, Quadrilaterals अगर आप पढ़ रहे हो, या कोई दूसरा चैप्टर अगर आप पढ़ रहे हो, तो आपका एम कभी भी ये नहीं होता कि डायरेक्टली ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करो। आपका एम कुछ और होता है। जैसे कि इस क्वेश्चन में आपका एम क्या है, उस क्वाड्रिलेटरल को एक रेक्टेंगल प्रूव करना, बराबर। आपका एम यही है ना कि उस पर्टिकुलर क्वाड्रिलेटरल को एक रेक्टेंगल प्रूव करना। बट कैसा होता है, हम लोगों का जो एम होता है वो डायरेक्टली हमको नहीं मिलता। उसके लिए हमेशा आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको हमेशा मेहनत करनी पड़ेगी, आपको हमेशा ट्रायंगल को पहले कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना पड़ेगा और उसके वाया ही आपका ये चीज़ प्रूफ होगी, बराबर। अच्छा चलो ठीक है मैडम, तो ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना ये किसी भी क्वेश्चन का हमारा एम नहीं होता है, ठीक है, हमारे किसी भी क्वेश्चन का एम नहीं होता है। अभी आपने कौन से दो ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव किया, देखो आपने एक प्रूव किया ट्रायंगल ए बी सी, ये रहा ए पॉइंट, ये रहा बी पॉइंट, ये रहा सी पॉइंट, और ये आपने कर दिया ज्वाइन। फिर ये रहा आपका डी पॉइंट, ये रहा आपका सी पॉइंट, और आपने कर दिया ये ऊपर ज्वाइन, ये इस तरीके से, ये देखो बराबर, ये इस तरीके से आपने ज्वाइन कर दिया है ना। अच्छा, आपने इन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव किया, जिसमें ये आपका ए बी इस डी सी के कॉन्ग्रुएंट था, खैर बी सी तो दोनों में कॉमन साइड था, और ये आपका जो ये ए सी है, ये वाला ए सी इस वाले बी डी के कॉन्ग्रुएंट था। ये एग्री करते हो कि नहीं करते हो? हाँ मैडम। अब मुझे लगानी है सीपीसीटी।
सीपीसीटी में मैं तीनों एंगल्स को लगा सकती हूँ, बट क्या मैं तीनों एंगल्स को सीपीसीटी में लगाऊँगी क्या? नहीं। हमें जिसकी ज़रूरत है, जैसे कि आप सीपीसीटी में लगा सकते हो कि ये वाला आपका एंगल बी और ये वाला आपका एंगल बी आपस में कॉन्ग्रुएंट है, आप लगा सकते हो, बिल्कुल लगा सकते हो, बट हम नहीं लगाएँगे। हमें जिस चीज़ की ज़रूरत होगी हम वही लगाएँगे, जितने का हमको कार्य है। ठीक है मैडम, चलिए लगाते हैं। देखो अब सीपीसीटी लगाते कैसे, कई बच्चे तुक्के मारते हैं कि मैडम ये वाला ए जो है, ये वाला जो आपका ए है और आपका जो डी है, चलो इनमें सीपीसीटी लगा दो। आपका जो बी है और आपका जो सी है, चलो मैडम उनमें सीपीसीटी लगा दो। तुक्के से कई बार उनकी सीपीसीटी सही लग भी जाती है, बट वो सीपीसीटी को लगाने का सही तरीका नहीं होता। सही तरीका क्या है? जब दो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो जाते हैं तो कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो जाने के बाद आप ये देखिए कि उनकी अपोजिट एंगल्स या उनकी अपोजिट साइड्स क्या थी, जिनको आपको, जो आपको पहले से इक्वल दिए। जैसे कि यहाँ पे देखो तीन डंडियाँ हैं, तो इस तीन डंडी के सामने वाले को क्या कहते हैं हम लोग? Angle B. इस तीन डंडी के सामने वाले को हम लोग क्या कहते हैं? Angle B. इसका पूरा नाम लिखना, क्या है इसका पूरा नाम? Angle A B C. तो इस एंगल ए बी सी को आप कॉन्ग्रुएंट लिख सकते हो किसके? किसी भी एंगल के कॉन्ग्रुएंट लिख दे क्या? नहीं। आपके पास एक दूसरा ट्रायंगल है, उस ट्रायंगल में देखो जहां तीन डंडी है उसके सामने वाला एंगल देखो कौन सा है? एंगल सी। तो आप इस एंगल ए बी सी को उस एंगल बी सी डी के ही इक्वल लिख सकते हो। उसके अलावा अगर आपने उसको किसी दूसरे एंगल के इक्वल लिखा तो वो गलत हो जाएगा। तो सीपीसीटी कैसे लगाते हैं? ट्रिपल जो तीन डंडी वाली साइड है उसके सामने वाला एंगल इक्वल टू जो दूसरे ट्रायंगल में तीन डंडी वाली साइड है उसके सामने वाला एंगल। मैडम बट आपने सिर्फ इन्हीं दोनों में क्यों लगाया, बाकी जगह भी तो आप सीपीसीटी लगा सकते थे। अच्छा खैर सीपीसीटी को आप सीएसीटी भी कह सकते हो अगर आप एंगल्स के लिए लगा रहे हो तो। मैंने इन्हीं दोनों के लिए इसीलिए लगाया, मैंने इन दोनों के लिए इसलिए लगाया क्योंकि इससे मेरा क्वेश्चन आगे जाकर सॉल्व होता है। ठीक है, खैर कैसे सॉल्व होगा देखो, अब मैं ये लिख सकती हूँ कि मेरे पास जो एंगल ए बी सी है और जो मेरा एंगल बी सी डी है ये इक्वल आ गए। कॉन्ग्रुएंट आ गए का मतलब तो यही होता है ना कि इक्वल आ गए। ठीक है, आप लिख सकते हो। अब अगर मेरे ये दोनों एंगल इक्वल आ गए हैं तो मैं दोनों एंगल को लेट करके क्या ये लिख सकती हूँ कि लेट मेरा angle A B C, let मेरा angle B C D equal to X. आपकी मर्जी, आप चाहे तो ए ले लो, आप चाहे तो पी ले लो, जो आपको करना है आप वो करो यार। लेकिन हाँ मैं लेट ले सकती हूँ, बिल्कुल ले सकते हो। तो आपने किसको एक्स लेट किया? आपने एंगल ए बी सी को लेट एक्स किया। Where is A B C in your original diagram?
Madam this is my A B C in my original diagram, आपने इसको एक्स लिया, आपने बी सी डी को एक्स लिया, आपने अपने ओरिजिनल डायग्राम में इसको एक्स लिया। ओके, अब तुम मुझको एक बात देख के बताओ, ये फिगर क्या है? क्वेश्चन भी दिया है कि मैडम ये फिगर एक पैरेललोग्राम है और जिन दो एंगल्स को आपने एक्स लिया है वो एंगल्स कैसे एंगल्स है उस पैरेललोग्राम के? तो आप बोलोगे कि मैडम मैंने जब डायग्राम में जाकर ऑब्जर्व करके देखा तो एंगल ए बी सी और angle B C D are adjacent angles of a parallelogram. ये दोनों के दोनों एडजेसेंट एंगल्स हैं पैरेललोग्राम के। और मैंने क्लास की स्टार्टिंग में ही कहा था कि अगर आप, मैंने क्लास की स्टार्टिंग में ही कहा था कि अगर आपको वो आपका डब्बा एक पैरेललोग्राम दिया है तो वो पैरेललोग्राम की सारी प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करेगा। और एडजेसेंट एंगल्स पैरेललोग्राम के बोलो क्या होते हैं? सप्लीमेंट्री होते हैं। एडजेसेंट एंगल्स पैरेललोग्राम के क्या होते हैं? सप्लीमेंट्री। अब इन दोनों की वैल्यू को हमने कितना अज्यूम करके रखा है? हमने इन दोनों की वैल्यू को x और x assume करके रखा है। दोनों की वैल्यू को कितना अज्यूम किया है? X and x। तो ये हो जाएगा two x equal to one eighty degree. So therefore x equal to यहाँ से कितना हो जाएगा? 90 डिग्री। सो देयरफॉर यहाँ से angle A B C and angle B C D, ये दोनों के दोनों कितने डिग्री के आ गए? 90 डिग्री के आ गए। अरे वाह, क्या तुम्हें नहीं लगता मैंने क्वेश्चन की स्टार्टिंग में तुमको यही कहा था कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा फिगर एक रेक्टेंगल प्रूफ हो जाए तो किसी तरीके से एक एंगल को 90 डिग्री ला दो, बाकी ऑटोमेटिकली 90 आ जाएँगे। तो आपने तो यहाँ पे दो दो एंगल्स को 90 डिग्री लाकर दे दिया। ठीक है, आपने यहाँ पे दो दो एंगल्स को 90 डिग्री लाके दे दिया। तो अगर तुम ध्यान से देखोगे तो तुम्हें ये लगता कि एंगल बी अगर 90 डिग्री आ गया है तो एंगल डी भी 90 होगा, क्योंकि पैरेललोग्राम के अपोजिट एंगल्स क्या होते हैं? इक्वल। अगर आपका एंगल सी 90 डिग्री आ गया है तो ये एंगल ए ये भी आपका 90 डिग्री होगा, बराबर, ये भी आपका 90 डिग्री होगा। तो ऐसे केस में, ऐसे केस में हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि आपका जो एंगल बी है वो इक्वल होगा एंगल डी के और दोनों की वैल्यू होगी 90 डिग्री। एंगल ए इक्वल होगा एंगल सी के और दोनों की वैल्यू होगी 90 डिग्री। और इसका जो रीज़न है वो रीज़न हम लोग दे सकते हैं अपोजिट <coughs> Opposite angles of a parallelogram. तो इससे क्या पता चला, इससे क्या पता चला, इससे ये पता चला कि हमारे चारों के चारों angles, angle A equal to angle B equal to angle C equal to angle D, ये चारों के चारों 90 डिग्री के आ गए। तो क्योंकि चारों के चारों 90 डिग्री के आ गए हैं, सो देयरफॉर आपका quadrilateral A B C D क्या होगा, एक रेक्टेंगल। और यही हमको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या करना था, प्रूफ, हेंस प्रूफ्ड, डन, खत्म हो गया सवाल। कितना प्यारा है देख के बताओ। इसमें बस एक ही चीज इंपॉर्टेंट है, आपका ट्रायंगल का सिलेक्शन। अब तुम बोलोगे मैडम आपने यही दो ट्रायंगल क्यों सिलेक्ट किए, क्या अगर मैं कोई दूसरे ट्रायंगल सिलेक्ट करती या करता तो क्या मेरा आंसर नहीं आता? आ जाता। बट आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को प्रूव करने के लिए, बल्कि ये क्वेश्चन नहीं, जब भी आपको एक क्वाड्रिलेटरल के अंदर का कोई एंगल 90 डिग्री दिखाने का है तो हमेशा आपको दो ट्रायंगल ऐसे सिलेक्ट करने हैं जिनमें कुछ कॉमन साइड आ रही हो, ठीक है, जिनकी बेस कॉमन आ रही है। जब भी आपको अंदर का एक एंगल 90 डिग्री दिखाने की जरूरत पड़े तो आपको हमेशा हमेशा वो एंगल्स, वो ट्रायंगल्स ऐसे सिलेक्ट करने हैं कि उनमें कुछ कॉमन साइड आ रही हो, वहां पे कुछ कॉमन साइड आ रही है। मैंने अभी जैसे ये ट्रायंगल लिया, मैंने जैसे अभी ये ट्रायंगल लिया, जैसे मान लेते हैं ये मेरा क्वाड्रिलेटरल है, मैंने वो दो ट्रायंगल लिए, आपकी मर्जी, आप ये वाला ट्रायंगल भी ले सकते थे, एक ट्रायंगल ये जिसकी मैं ग्रीन कलर की बॉर्डर कर रही हूँ, और दूसरा ट्रायंगल ये ले सकते थे जिसकी मैं अभी रेड कलर की बॉर्डर कर रही हूँ। देखो इन दोनों में ये आपका आ गया होता, दोनों में कॉमन है ना, ये कॉमन आ गया होता। तो आपको जब भी कभी भी किसी भी क्वाड्रिलेटरल के अंदर अगर आपको एक एंगल 90 डिग्री प्रूव करना है with the help of congruency, तो आपको दो ट्रायंगल इस तरीके से लेने होंगे कि सच that उनमें एक कॉमन साइड आए, ताकि वहां पे वो दोनों एंगल सीपीसीटी से इक्वल आ जाए और फिर हम उनमें ये x plus x equal to one eighty का कंसेप्ट लगा सके हमेशा, ठीक है। और अगर कल को आपको ये प्रूव करना है कि वो दोनों अपोजिट साइड्स पैरेलल होनी चाहिए, तो आपको हमेशा आपके दो ट्रायंगल ऐसे सिलेक्ट करने पड़ेंगे जो एक दूसरे के अपोजिट होंगे, बराबर। बट फिलहाल क्योंकि क्वेश्चन में आपको ये प्रूव करना था कि आपका जो पर्टिकुलर, अ, क्वाड्रिलेटरल है उसका एक एंगल 90 डिग्री आए, तो आपको ऐसे ट्रायंगल सिलेक्ट करने हैं कि सच that दोनों में एक कॉमन साइड आए, खत्म। तो बस हो गया ये हमारा सवाल डन। तो ये यहाँ पे हमने एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर 2 फिनिश कर लिया है। फिलहाल इस चीज़ को अभी हम लोग यहाँ पे रोकते हैं, इसके आगे की क्लास, इसके आगे के क्वेश्चंस नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे।